स्तोत्र अट्ठावन, सत्तावन। शासकों का अन्याय। संगीत निर्देशक के लिए विनाश न करना गीत की तर्ज पर। दाऊद का एक मिक्ताम। शासकों, क्या तुम्हारे निर्णय सही हैं? क्या तुम उचित रीति से न्याय करते हो? नहीं, तुम जानकर अपराध करते हो। पृथ्वी पर तुम्हारे हाथों के अन्याय का भार है। दुष्ट जन गर्भ से दूषित हैं, मिथ्यावादी जन्म से भटकते हैं। उनका विष सांप के विष जैसा है, उस बहरे सांप के विष जैसा जो अपना कान बंद कर लेता है, जो सपेरों की वाणी नहीं सुनता, जिस पर कुशल जादूगर के मंत्रों का प्रभाव नहीं पड़ता। ईश्वर उनके दांत उनके मुंह में तोड़ दे। प्रभु उन सिंहों की दाढ़ों को टुकड़े टुकड़े कर दे। वे बहते पानी की तरह लुप्त हो जाएं, वे रौंदी हुई घास की तरह मुरझाएं, वे घोंघे की तरह हों जो स्वयं घुल जाता है। असमय गिरे हुए गर्भ की तरह जो सूर्य का प्रकाश नहीं देखता। बवंडर उन्हें कंटीली झाड़ी या ऊंट कटारे की तरह अचानक उड़ा ले जाए। धर्मी प्रतिशोध देखकर प्रसन्न होगा, वो दुष्टों के रक्त में अपने पैर धोएगा। मनुष्य ये कहेंगे, सच है, धर्मी को पुरस्कार मिलता है। सच है, ईश्वर है जो पृथ्वी पर न्याय करता है।